आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया गया है कि सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है, ठीक है, किस विधि द्वारा इसका सांद्रण किया जाता है? पहला विकल्प दिया गया है फेन उत्प्लवन विधि, ठीक है, और विद्युत विच्छेदन विधि द्वारा, तीसरा दिया गया है भर्जन द्वारा, और फिर चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। फेन यानी कि झाग, ठीक है, फेन यानी कि झाग, झाग कहिए चाहे फेन कहिए, ठीक है, तो फेन झाग उत्प्लवन विधि बोलते हैं, क्या बोलते हैं? झाग, झाग प्लवन विधि, ठीक है। इसके चित्र को देख, ठीक है, इसका चित्र देख लेते हैं। ये हमारा झाग प्लवन विधि का चित्र है। सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण इसी विधि द्वारा किया जाता है। देखिए होता क्या है यहाँ पर, इस विधि द्वारा क्या होता है, सल्फाइड जो होते हैं, ठीक है, सल्फाइड के रूप में जो अयस्क होते हैं उनका सांद्रण किया जाता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जैसे पानी है, ठीक है, जैसे ये हमारा ऊपर झाग दिख रहा है ना, ये झाग निकल रहा है, ये दिखा है ना झाग, इसमें क्या होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है, जो पानी होता है, ठीक है, पानी होता है और तेल का मिश्रण होता है, ठीक है, उसमें क्या करते हैं, उसमें हम अयस्क को डालते हैं। पानी और तेल के मिश्रण में, ये पानी और तेल का मिश्रण है, इसमें हमने क्या डाला, इसमें हमने पिसा हुआ देखिए अयस्क डाल दिया, ठीक है। और फिर क्या होता है, अपने गुण के कारण क्या होता है, जैसे मैं बताऊं कि इस, इस सिद्धांत में क्या होता है, कैसा कार्य करती है कि अधात्री के कण पानी में आसानी से क्या होते हैं, भीग जाते हैं, जबकि शुद्ध धातु या अयस्क कण के तेल में भीगे रहते हैं, ठीक है, समझ गए। तो इसमें क्या होता है, पानी और तेल का मिश्रण को अयस्क को पानी और तेल के मिश्रण में डालते हैं और अपने गुण के कारण अधात्री या शुद्धि, अधात्री या शुद्धि के कण पानी में भीग कर कैसे हो जाएंगे, जब कोई भी कण क्या होता है, कोई भी कण पानी में भीगेगा तो वो क्या हो जाएगा, पानी का भार और उस कण का भार, यानी कि वो कण क्या हो जाएगा और भारी हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही पानी में कण भीगता है तो वो और भारी हो जाता है, ठीक है, और भारी जब हो जाएगा तो पेदे में क्या होगा, वो पेदे में बैठ जाएगा, ठीक है, वो पेदे में बैठ जाता है। जबकि दूसरी तरफ जो शुद्ध धातु के कण होते हैं या अयस्क होते हैं वो तेल में भीगते हैं, और जब इस पात्र में, और तेल हमारा ऊपर रहेगा, पानी नीचे रहेगा, तेल हल्का होता है, ठीक है। और इस पात्र में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जब हम प्रवाहित करते हैं, ठीक, जब इस पात्र में हम क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करेंगे, तब क्या होता है, तब इसमें क्या होता है, झाग बनने लगता है, ठीक है। और ये रोटेट ऐसे किया जाता है, ये जो डंडी है इसको ऐसे रोटेट करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करेंगे, तब क्या होगा, तब झाग बनने लगेगा, फेन बनने लगेगा, ठीक है। और झाग के साथ शुद्ध धातु के कण जो होंगे वो सतह पर क्या होते हैं, इस तरह से सतह पर तैरने लगते हैं, ठीक है। सतह पर तैरने लगेंगे और जिन्हें हम क्या करेंगे, जिन्हें हम अलग कर लेंगे, ठीक है। और इसी को झाग प्लवन विधि या फेन उत्प्लवन विधि कहते हैं। और सल्फाइड अयस्क इसी के द्वारा अलग किया जाता है, मतलब पृथक किया जाता है, ठीक है। सबसे पहले इस, इसको ये समझना है कि जो अशुद्धि के कण है, ठीक है, जो अशुद्ध कण है, जो हमारे अशुद्ध कण होंगे वो क्या होंगे, वो पानी में भीग जाएंगे, ठीक है, पानी में भीग जाएंगे और भारी हो जाएंगे, और जब भारी हो जाएंगे तो क्या हो जाएंगे, पेंदे पे बैठ जाएंगे, ठीक है, जमीन मतलब नीचे तल पे आ जाएंगे। और जो शुद्ध धातु होता है या हम कह सकते हैं अयस्क के कण जो होते हैं वो तेल में भीगते हैं, ठीक है। अगर हम शुद्ध धातु की बात करें, शुद्ध धातु वो क्या होता है, वो तेल में भीग जाता है, ठीक है। तो ये चीज याद रखना है कि अशुद्ध धातु पानी में भीगे जाते हैं, भिगोए जाते हैं, और शुद्ध धातु तेल में, ठीक है। तो देखिए सल्फाइड के अयस्क का सांद्रण कैसे किया जाएगा, तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। सबसे पहले क्या करेंगे, पिसा हुआ अयस्क डाल देंगे, पानी डाल देंगे, ठीक है, तेल डाल देंगे। फिर क्या कर, सबसे पहले पानी और तेल डालेंगे, ऊपर से हम पिसा हुआ अयस्क डालेंगे। फिर क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं। फिर क्या होता है, जब कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं और इसको ये इस तरह से रोटेट होता है, घूमता है, जिससे क्या होता है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड जाता है इसमें तो झाग उत्पन्न होता है, ठीक है, फेन बनता है, फेना बनता है, और ऊपर जो शुद्ध धातु होते हैं वो आ जाते हैं, ठीक है, और अशुद्ध धातु नीचे पेंदे में बैठ जाते हैं, शुद्ध धातु तेल पे रहते हैं, ठीक है। और फिर इस तरह से अयस्क सांद्रित हो जाता है, सल्फाइड अयस्क। इसलिए पहला वाला विकल्प सही हो जाएगा और बाकी सारे विकल्प गलत हो जाएंगे। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।